अब यहाँ पर देखिए Rosalind's character sketch, character sketch कैसे लिखते हैं किसी का भी Character Sketch, तो सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन में रोजलिंड के बारे में जो भी पता हो उसे लिखना है। इसके बाद में हर पर्सनल अपीयरेंस, मतलब इसका पर्सनल अपीयरेंस क्या कैसे दिखती है, है ना, इसका बिहेव कैसा है, ठीक है, बिहेवियर को लिखना है। फिर इसके बाद her love for Celia, Celia के प्रति इसका प्यार क्या है, किस तरह से है कि इन्होंने सीलिया के प्रति प्रेम में मतलब अपने पिता के साथ जाना जो है एक्सेप्ट नहीं किया था। Her life in the forest, forest में इसकी लाइफ कैसे बीती, किस तरह से हुआ। Her love for Orlando, Orlando के प्रति इसका प्यार कैसे था, किस तरीके से था, किस तरीके से मिला, किस तरीके से शादी किया। हर लव फॉर फादर, और पिता के प्रति इनका कैसा प्यार था, क्या मतलब किस तरह से जो है पिता से ये लास्ट में मिली और जो है सारी चीजें बताई। हर सिंपैथी और इसकी सिंपैथी को, हर वुमेनी, हर वुमेनली लाइंस, और यहाँ पर वुमेनीनेस मतलब इनके अंदर की जो, जो मतलब स्त्री की क्वालिटी है उस चीज को दिखाया गया है। ये कब दिखाया गया? Oliver came with handkerchief stand with blood, मतलब जब ऑरलैंडो का भाई ओलिवर जो है इनके पास आता है, ये ब्लड हैंकरचीफ यानी कि रुमाल को लेकर आता है जो कि खून से भीगा हुआ था, और किसके खून से, ऑरलैंडो के खून से भीगा हुआ था, उसको लेकर आता है, तब ये बेहोश हो जाती है। तो इस माध्यम से इसके जो है वुमेनलीनेस को दिखाया गया है। और लास्ट में कंक्लूजन लिखना है आपको, क्लियर है। अब यहाँ पर रोजलिंड को एक फीमेल प्रोटागोनिस्ट के रूप में दिखाया गया है और मेल प्रोटागोनिस्ट की बात करें तो ऑरलैंडो है। Clear. Rosalind disguise herself as a shepherd named Ganymede in the forest of Arden. Rosalind जो है ये अपने आप को एक शेफर्ड गैनीमेड के रूप में चेंज कर लेती है जब ये फॉरेस्ट ऑफ आर्डन की तरफ निकलती है उस दौरान। अब यहाँ पर चूँकि रोजलिंड जो as you like it play का एक जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, तो शॉर्ट में कैरेक्टर के बारे में देख लीजिए। रोजलिंड जो एक फीमेल प्रोटागोनिस्ट है, disguises herself as a shepherd named Ganymede. Rosalind जो है अपने आप को एक शेफर्ड गैनीमेड के रूप में चेंज कर लेती है। ऑरलैंडो जो है ये youngest son of Sir Roland de Boys, Orlando जो है सर रोलैंड डी बॉयस का यंगेस्ट सन है, ओलिवर का भाई है और मेल प्रोटागोनिस्ट है। ड्यूक सीनियर ये फादर ऑफ रोजलिंड हैं। जैक्वेस ये जेस, जेस्टर या फूल हैं, हंसाने का काम करते हैं। Celia daughter of Duke Frederick, ये ड्यूक फ्रेडरिक की डॉटर है। Disguises herself as a simple shepherdess Aliena. और सीलिया भी, चूँकि सीलिया रोजलिंड के साथ जाती है तो रोजलिंड तो अपने आप को अपने आप को गैनीमेड के रूप में चेंज करती है और सीलिया जो है अपने आप को एक सिंपल सेफर्डेस फीमेल एलाइना के रूप में बदल लेती है। ड्यूक फ्रेडरिक ये ड्यूक सीनियर के भाई हैं और सीलिया के पिता हैं। टच स्टोन ये क्लाउन या जोकर हैं और ओलिवर ये जो है सर रोलैंड डिबॉयस के सबसे बड़े बेटे हैं और ओरलैंडो के भाई हैं। सिल्वियस सिल्वियस जो है फोएबी से प्रेम करते हैं। फोएबी फोएबी जो है गैनीमेड से प्रेम करती है। और लॉर्ड एमेंस लॉर्ड एमेंस जो हैं ये ड्यूक सीनियर के फेथफुल कोर्टियर हैं। चार्ल्स जो हैं एक प्रोफेशनल रेसलर हैं। एडम जो हैं ये सर रोलैंड डी बॉयस के नौकर हैं और सर रोलैंड डी बॉयस ये ओलिवर और ओरलैंडो के फादर हैं, ड्यूक सीनियर के फ्रेंड हैं, लेकिन ड्यूक फ्रेडरिक के दुश्मन हैं। कोरिन ये सेफर्ड हैं, ऑर्डर ऑड्री ऑड्रे ये भी एक सेफर्डेस हैं और विलियम जो कि एक simple boy, simple village boy है जो कि ऑड्रे से प्रेम करता है। तो ये चीज आप ऐड कर सकते हैं। क्लियर है? Thank you.